We are here in Sarthal Valley और हमारे साथ firstly I would say we are lucky to have with us Muzammil Yazdani, President National UEWT NGO. Welcome sir in Sarthal Valley. और हम खुशकिस्मत है कि आप जैसे लोग इस वैली में आते हैं तो इस वैली को एक्सप्लोर करने में और भी मदद मिलती है। Welcome sir.
Thank you so much.
इस टूरिस्ट डेस्टिनेशन को लेकर जहाँ के एसेंशियल गवर्नमेंट सर्विसेज लैक करती हैं और चलाते हुए कई साल हो चुके हैं इस डबल इंजन सरकार में, माननीय मोदी साहब जैसे कहते हैं कि डेवलपमेंट के लिए बहुत पैसा है हमारे पास, लेकिन वो यहाँ क्यों नहीं पहुँच रहा है? यहाँ से तो अभी दो एल एस सीट्स भी जीत के गए हैं और भाषणबाजी, न्यूज़पेपर्स और मीडिया में जो है वो एकदम गोदी मीडिया सपोर्ट कर रहा है उनको और हमें सामने दिख रहा है, विजिबल है। और ये one of the biggest tragedy है इन ना डेमोक्रेटिक सेटअप के न्यूज़पेपर्स और मीडिया जो है वो एक तरफ दिखा रहे हैं। ये बहुत बड़ी काजुअल्टी है। कैसे देखते हैं इस एरिया को और गवर्नमेंट को?
मेरा 2018 के बाद आज पहला विज़िट है यहाँ पे। I would say कि अगर 2018 में जो हमने ये देखा था, ये सरथल जो देखा था, उससे आज इसकी अपसाइड डाउन है। यहाँ पे और ज़्यादा बिजनेस सेटअप हो गया है, लोगों के स्टे के लिए इंतज़ाम है। यहाँ पर हमने एक चीज़ नोटिस की कि जितने भी शॉपकीपर्स हमने देखे, जितने भी होटल ऑनर देखे, रेस्टोरेंट ऑनर, स्पेशली मैं कहूँगा जो वाजवान वाले हैं भद्रवाह से, सब लोग इतने कोऑपरेटिव हैं, सब लोग इतने प्यार से आपसे पेश आते हैं। इस जगह को मेरे ख्याल से और एक्सप्लोर और डेवलप होने की ज़रूरत है। जैसे मेरे सुनने में आया था कि कहीं मिनी स्टेडियम भी यहाँ के लिए सेंक्शनड है, उसका भी काम नहीं हो रहा है, काफ़ी टाइम से वो काम भी बंद पड़ा है। तो हम एलजी प्रशासन से और ज़िला प्रशासन जो डिस्ट्रिक्ट कठुआ का है, उनसे दरख्वास्त करेंगे, हम अपील करेंगे कि जल्द अज़ जल्द ये जगह डेवलप हो, टूरिस्ट फ्लो बढ़े, इकनॉमिक फ्लो बढ़े, तो लोग जो हैं ज़्यादा खुशहाल हों, हमारा यूथ जो है ज़्यादा से ज़्यादा एंगेज हो बिज़नेस की तरफ। तो आपने बात कही मीडिया की, देखिए मीडिया तो एक ऐसी चीज़ है जैसा आप देखना चाहें आप वही देख सकते हैं। आप पॉजिटिव देखना चाहें आप पॉजिटिव देख सकते हैं, आप नेगेटिव देखना चाहें आप नेगेटिव देख सकते हैं। माननीय मुख्यमंत्री फिर से नियुक्त होकर आए हैं तीसरी बार। देखिए ओवर the night कुछ भी चेंज नहीं हो सकता। पहले तो मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूं कि आप कभी ये जज मत करना कि मैं किसी पॉलिटिकल पार्टी से एफिलेटेड हूँ। आप सब लोग मेरा वेरिफिकेशन करा सकते हैं, मैं किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से एफिलेटेड नहीं हूँ। लेकिन हमें एक चीज़ और समझनी चाहिए कि हम एक डेवलपिंग कंट्री में रहते हैं, डेवलप्ड कंट्री में नहीं। यहाँ पे ओवर the night चीज़ें नहीं बदलेंगी, प्रशासन को थोड़ी तेज़ी करनी पड़ेगी, तब जाके चीज़ें ऑन the track बहुत जल्द रास्ते पे आएंगी और हमें वो देखने को मिलेगा जो हम सच में देखना चाहते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर।
सर, आपने सही कहा कि हम डेवलपिंग नेशन हैं, लेकिन सर जो प्लानिंग देख रहे हैं हम, सीएए में, एनआरसी में सत्तर हज़ार करोड़ लाया, हमारे मुल्क पे अभी भारत पे एक्सटर्नल डेट 630 ट्रिलियन
USD, United State dollars है।
है, जो 25 परसेंट जीडीपी बनता है कंट्री का। एजुकेशन पॉलिसी को देखें हम, हेल्थ मेंटेनेंस के स्तर को देखें हम, नेटवर्क की हम बात करें तो ये इसको अभी वो अंधेरे में रखा हुआ है इस एरिया को। तो क्यों वो प्लानिंग हम कह सकते हैं कि people friendly policies of the government क्यों नहीं एनेक्ट हो रही हैं? क्यों ऐसा नहीं हो रहा है कि यूथ जो अभी बेरोज़गार बैठा है, नौकरियाँ कहीं नहीं है, ढाई करोड़ का वादा था वो सारा। और पॉलिटिकल एथिक्स देखो, वोट लेने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं <laughs> और उसके बाद जो है आ, लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है पंद्रह लाख अकाउंट में।
मेरे मेरे ख्याल से अगर हम यहाँ पर educational policies, politic ethics discuss ना करें तो बेहतर है। पॉलिटिकल एथिक्स की बात करें या हम एजुकेशनल पॉलिसीज़ या सीए और एनआरसी की बात करें, ये नेशनल इश्यूज़ हैं।
Muzammil sir, power and कैपिटलिज्म इसी से तो हम अपने डेवलप करेंगे।
मैं हम हम पहले बात करते हैं डेवलपमेंट की, हम पहले डेवलपमेंट की बात करते हैं।
तो पावर तो कैपिटल से डेवलप होगा ना सर।
देखिए, अब कैपिटल का कैपिटल का अंदाज़ा आप कैपिटल कैपिटल मिसयूज हो रहा है या यूज़ में हो रहा है we are in a developing state.
सो मिसयूज हो रहा है, दुरुपयोग हो रहा है, कैपिटल का भी मिस यूज़ है और पावर का भी। Muzammil sir सामने है सर, सामने मुजम्मिल सर।
We देखो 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 मेरी बात सुनो, 2018 में मैं आया हूँ, ये रोड ऐसा नहीं बना था। आज ये रोड मैं कहता हूँ 70 परसेंट हमारी गाड़ियाँ ट्रैवल कर रही हैं। अब आप बोलो डेवलपमेंट नहीं हो रहा है। हम देखो मैं मैं क्लियर कट कर देता सर, मैं क्लियर कर देता हूँ एक मैं हाँ तो इसका मतलब चेक तो हो रही है, ऑडिट तो हो रही हैं चीजें।
सर तीसरी तीसरी सर ये तीसरी कंपनी प्रोजेक्ट 69 को लाया, दो को तो भगाया यहाँ से जो तेल।
अगर दो को भगाया, तीसरी को लाया, अगर तीसरा भी अच्छा काम ना करे तो इसको भी भगा देंगे।
हमारा कंसिस्टेंट एफर्ट है, अदरवाइज़ गवर्नमेंट की तरफ़ से नहीं हटाया गया।
मैं मैं आपको बता बिल्कुल आप तो थर्ड पिलर ऑफ़ डेमोक्रेसी हो, आपको तो इतना हक हक है और अगर आप कर रहे हो तो ये आपकी ड्यूटी बनती है भाई। हम लोगों की सबसे बड़ी दुविधा ये है, हमें सिर्फ फंडामेंटल राइट्स यूज करने आते हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज हम नहीं निभाना चाहते। अगर हमारा हिंदुस्तान अगर आप आज पीछे रह रहा है ना, या डेवलपमेंट में इतना टाइम लग रहा है, या अभी तक इतने सत्तर साल बाद भी हम डेवलपिंग कंट्रीज की उस लिस्ट में आ रहे हैं, तो कहीं ना कहीं हम सिटीजन हैं, हम फुली रिस्पॉन्सिबल नहीं है। हमें फंडामेंटल राइट्स तो चाहिए, फंडामेंटल ड्यूटीज किसी को याद नहीं है। मैं फिर से एक बात क्लियर कर देना चाहता हूं, मेरा किसी पॉलिटिकल पार्टी के साथ कोई एफिलिएशन नहीं है, उनकी दूर दूर तक नहीं, not even on phone calls, ठीक है। लेकिन कुछ चीजें हमारे सामने दिखती हैं। देखिए, आपकी बात किया जाए, आप you are the fourth pillar of democracy, आपको कहीं कुछ गलत लगता है तो आपको चाहिए आप प्रशासन के पास जाओ। हम हैं एनजीओ वाले हैं, हमारे ऊपर सरकार की आ, कुछ नज़रें होती हैं, ठीक है। सरकार ने हमें कुछ जिम्मेदारियां नियुक्त की हैं, तो हमें भी उन जिम्मेदारियों से भागना नहीं चाहिए, हमें भी वो जिम्मेदारियां निभानी चाहिए। मैं सबकी बात करूं, सब लोग अपनी अपनी ड्यूटी अच्छे से करें ना। अगर आप यही बात सोचो कि रोड्स बन रही हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि सरकार निकम्मी है। इसका मतलब देखो पैसा चल रहा है तभी तो वो लोग बैठे हैं ना यहाँ पे, भाई दाल फुल्का तो खाओगे। इसका मतलब यह है कि हम लोगों को अपनी ड्यूटीज याद नहीं है, कहीं ना कहीं हमें खुद उजागर होने की जरूरत है। मेरा आम तौर पे सारे यूथ को, सब लोगों को एक मैसेज रहता है, देखो सरकार भी अगर एफर्ट्स कम कर रही है ना या नहीं कर रही है, ये तो हमारी नालायकी है, हम लोग उनसे जवाब नहीं लेते हैं। हमें हमें चाहिए जवाब लेना। At the end of the day it's your money, you are the tax payers. हमें डर लगता है, हमारे सामने कोई साहब खड़े हो जाए हमें डर लगता है। हमें एक चीज सोचनी चाहिए, he is for us, हम उसके लिए नहीं हैं। उसको सरकार ने नियुक्त किया है हमारी परेशानियां खत्म करने के लिए, हमारी दुविधाओं का हल निकालने के लिए। तो ये कहीं ना कहीं हमारी नाकामी है, हम सवाल ही नहीं पूछ सकते, हमें सवाल पूछना आता ही नहीं है। इंडिया जैसी डेमोक्रेटिक स्टेट आपको पूरे विश्व में कहीं नहीं मिलेगी। यहाँ पर सबसे ज़्यादा हुकूक इंसान आम लोगों के पास है, लेकिन आम लोग उसको इस्तेमाल करना नहीं जानते। आम लोग आम आम लोग उसको इस्तेमाल करना नहीं चाहते या करना नहीं जानते, वो उनके ऊपर है।
Well said, well said Muzammil sir we we must know the rights of the citizens and their duties side by side तभी हम इसको जो है डेवलप कर सकते हैं।
सर्टेनली सर्टेनली
जब हमें मालूम नहीं होगा तो हम कैसे बोलते हैं ना if mind does not know eyes can not see well said तो सर इस सरथल के लिए हो जाए।
देखिए, सरथल में अभी कमियां तो हैं, मैं इस चीज़ को नकार नहीं रहा हूँ। या जिस ट्रैक पे, फास्ट ट्रैक पे ये काम होना चाहिए था, शायद नहीं हो रहा है। नेटवर्क इश्यूज सबसे पहले यहाँ पर है, लेकिन अभी सुनने में आया कि टावर शायद इंस्टॉल होना है आप लोगों की कोशिशों की वजह से। टावर यहाँ पे इंस्टॉल होने वाला है, यहाँ पे नेटवर्क भी बहुत जल्द आएगा। देखो, ऐसा हमारे सुनने में आज छः साल बाद यहाँ पर आया हूँ, लेकिन कुछ तो तस्वीर बदली है छः साल में भाई साहब। रोड का भी तस्वीर बदला है। अभी हम नीचे संगम तक गए, बहुत अच्छा व्यू मिला, बहुत अच्छा सब कुछ था। हाँ, अभी टॉयलेट फैसिलिटीज़ की कमी है, गवर्नमेंट को चाहिए कि अपने टॉयलेट्स यहाँ पे इंस्टॉल करें, उनका भी कॉन्ट्रैक्ट कल को हो सकता है, रेवेन्यू जनरेट हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट हो सकती है। और बिजनेस को बूस्ट करने के लिए इसकी एडवर्टीजमेंट जिस लेवल पे होनी चाहिए थी वो नहीं हो रही है। दंगल के नाम पे यहाँ पर हर साल एडवर्टीजमेंट होती है, लेकिन मुझे लगता है वो आम लोगों तक पहुँचती नहीं है। मीन्स मैं यहाँ से कुछ ही किलोमीटर्स दूर रहता हूँ भद्रवाह में, आज तक मुझे भी शायद पता नहीं होता। जब हो गई होती है, हम कहीं सोशल मीडिया पर देखते हैं ये जी फलानी जगह पे दंगल कंडक्ट की थी टूरिज्म डिपार्टमेंट। टूरिज्म डिपार्टमेंट या कोई भी डिपार्टमेंट कोशिशें कर रहा है, प्रयास सब कर रहे हैं, लेकिन वो लोगों तक पहुँच नहीं रहे हैं। तो हम सब की जिम्मेदारी बनती है, small volunteer of a national NGO या being a media person, whosoever you are, हम सबकी एक जिम्मेदारी बनती है। फिलहाल मेरा मैसेज सारे यूथ को, सारे लोगों को यही है कि फिलहाल आप अपनी जिम्मेदारियां निभाएं, और कोई अगर आपको फिर भूल चूक लगती है कि कोई भी आला अधिकारी अपनी जिम्मेदारियां नहीं निभाता है, तो आप अपनी जिम्मेदारी निभाइए और उससे सवाल पूछिए।
Thank you so much ये थे हमारे साथ मुजम्मिल यूथ आइकन चनाब वैली से और अपनी एनजीओ के थ्रू ये लोगों तक पहुंचते हैं। Thank you so much sir in future भी आते रहें और दोस्तों को लाएं एनजीओ भी लाएं हम welcome कर
Thank you, any time. ठीक, आज तो हमारी एनजीओ की टीम यहाँ पर है, हमारे जनरल सेक्रेटरी यासर साहब हैं, हमारे वॉलंटियर हैं अशरफ साहब, तो हमारी एनजीओ की टीम आज यहीं पे है, आज हम यहीं पे स्टे करने वाले।
चार पाँच को यहाँ सितंबर को छिंज मेला होगा उसमें भी आएंगे।
मैं पूरी कोशिश करूंगा कि हमारी एनजीओ उसमें एक एक्टिव पार्टिसिपेंट हो इवेंट में, हमारी एनजीओ एक एक्टिव पार्टिसिपेंट की तरह सामने एक स्टेक होल्डर हो गवर्नमेंट के साथ, मैं तो पूरी कोशिश करूंगा।
वैसे भी सर ये बनी और भद्रवा कल्चरल Exchange है।
They are neighbours actually.